Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे ब्रेन टीजर्स के क्वेश्चंस को, ओके, और क्वेश्चन नंबर टू और उसके आगे सॉल्व करेंगे, ओके। पिछले वीडियोस में ना हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था क्वेश्चन नंबर वन, और इसके पहले के जो वर्कशीट है वो भी हम लोग सॉल्व कर लिए थे। वो सब वीडियोस का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, ओके। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन है हमारे पास सेकंड नंबर, कहता है find the average of the following sets of numbers, okay. जो नंबर्स दिए गए हैं इसका वो क्या निकालना है, एवरेज निकालना है। तो एवरेज निकालने का हमारे पास फॉर्मूला जो है ये है average equal to sum of numbers upon total number of addends, okay. तो जो नंबर्स दिए हुए हैं हम इसको पहले ऐड करेंगे, यानी इसका सम निकालेंगे, और जितने नंबर्स हैं उतना से हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो अपना क्या निकल जाएगा, एवरेज निकल जाएगा, ओके। देखिए अभी हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ओके। पहले हमारे पास है देखिए sixty, twenty four, one hundred twenty six और two hundred, one hundred eighty five, ninety two. तो लोग क्या लिखेंगे, एवरेज, ओके। तो एवरेज इक्वल टू सभी को सम किए, देखिए सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फोर, ओके, ये सभी को सम किए। तो अब इसको ऐड करना है हमको, तो ऐड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे ना, कॉलम वाइज लिखेंगे। तो कॉलम वाइज लिखेंगे और फिर हम ऐड करेंगे। तो आप ऐड कीजिए four plus six ten, ten plus five fifteen plus two that is seventeen का सेवन, कैरी ओवर वन यहाँ पे लिखिए, ओके। चलिए अब ऐड कीजिए, one plus six that is seven plus two nine, nine two eleven, eleven eight nineteen, nineteen and nine, आपका कितना हो गया ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का आप एट पुट कीजिए, कैरी ओवर कितना two, three two one three three two five five and one, ये हो गया सिक्स। तो हमारे पास क्या आ जाता है सिक्स हंड्रेड एंड एटी सेवन। हम लोग लिखेंगे यहाँ पे six hundred and eighty seven and divide by six, क्यों? क्योंकि यहाँ टोटल सिक्स नंबर्स हैं तो सिक्स से हम लोग डिवाइड कर देते हैं, ओके। अब सिक्स से हम डिवाइड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, ये हम डिवाइड कर लें। डिवाइड करने के लिए हम लोगों को आता है, हम लोग सब जानते हैं कैसे डिवाइड करना है हम लोगों को, ओके। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा ना, लिखना पड़ेगा यहाँ पे। ये देखिए हम लिख लें, आ, ये चलिए हम लोग यहाँ पे रफ कर लेते हैं, ओके। तो रफ कर लेते हैं। तो इसके लिए हमको डिवाइड कहाँ क्या करना है, सिक्स हंड्रेड एंड एटी सेवन, इसको डिवाइड करना है हम लोगों को क्या चीज़ से, सिक्स से डिवाइड करना है, ओके। तो चलिए सिक्स से डिवाइड करें। तो अब देखिए हमको क्या मिलेगा यहाँ पे, कितना टाइम्स हम चलाएंगे बताइए। हम लोग यहाँ पे चलाएंगे सिक्स का टेबल वन टाइम, ओके। तो हमको क्या मिल जाएगा यहाँ पे, आ, सिक्स मिल जाएगा, माइनस कर लिए तो कैंसिल हो जाता है, एट, एट को नीचे लाएंगे, ओके।
आ, फिर वन टाइम में चलेगा, वन चला लीजिए, ओके। फिर यहाँ पे टू, फिर सेवन आ गया, ट्वेंटी सेवन हो गया हमारे पास। अब हम क्या करेंगे, सिक्स का टेबल फोर टाइम्स चलाएंगे, ट्वेंटी फोर मिलेगा। क्या बच गया हमारे पास, थ्री। ये डेसिमल डालिए, डेसिमल डालेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, थर्टी, ओके। अब सिक्स फाइव जा क्या हो गया, थर्टी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, कैंसिल हो जा रहा है पूरा, जीरो आ जा रहा है हम लोग को, ओके। तो ये अपना हो गया आंसर। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, डिवाइड करने के बाद one one four point five. तो ये अपना हो गया एवरेज, किसका, क्वेश्चन नंबर बी जो था अपना ए नंबर, ओके। अब आइए बी नंबर को सॉल्व करते हैं। तो बी नंबर पे ना हमारे पास जो है ये सब नंबर फ्रैक्शन में दिए हुए हैं, ओके। तो फ्रैक्शन में नंबर दिए हुए हैं, इसको हम क्या करेंगे ना, पहले ऐड करेंगे। तो ऐड करने के लिए हम लिखेंगे यहाँ पे सम, सम ऑफ नंबर्स, जो नंबर्स दिए हुए हैं उसका हम पहले सम निकाल लेते हैं। देखिए हम लोगों को क्या आता है, सम ऑफ नंबर्स। तो पहले हम ऐड कर लें, हमारे पास क्या क्या है, टू बाई टेन है, ओके, टू बाई टेन है, प्लस फाइव बाई टेन है और प्लस सिक्स बाई टेन। फिर चलिए आगे बढ़ते हैं, सेवन बाई टेन और एट बाई टेन। चलिए अब आप देख रहे हैं ना ये फ्रैक्शनल नंबर्स हैं। तो जब भी फ्रैक्शनल नंबर्स होता है तो पहले एलसीएम लेते हैं डेनोमीटर का। तो यहाँ पे डेनोमीटर हमको टेन ही नज़र आ रहा है, तो एलसीएम अपना टेन ही आएगा, ओके। जब सेम डेनोमीटर हो तो वही एलसीएम आता है, हम लोग लर्न रखेंगे। अब हमारे पास डेनोमीटर सेम है तो एलसीएम आ गया। अब हमको क्या करना पड़ेगा, टेन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो हमको यहाँ पे वन मिलेगा। हर केस में देखिए वन से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में तो कोई चेंज नहीं आएगा, हम सिंपली इसको ऐड कर लेंगे, ओके। ये देखिए हम सिंपली क्या कर रहे हैं ना, ऐड कर ले रहे हैं। तो आप ऐड कीजिए, आपको क्या मिलेगा बताइए, two plus five seven plus six, ये हो गया thirteen, thirteen plus seven twenty, twenty plus eight that is twenty eight. तो twenty eight by ten, okay, twenty eight by ten हमको मिल गया यहाँ पर ऐड करने पर। अब देखिए टोटल नंबर ऑफ एडेंड क्या है, total number, total number of, of addends, okay. तो ये हमारे पास क्या है बता दीजिए, टोटल नंबर ऑफ एडेंट्स कितने हैं, एक, one two three four five, five है। तो इसका मतलब हम अब क्या करेंगे, हम, हम लिखेंगे एवरेज। तो एवरेज के लिए क्या फॉर्मूला बता दीजिए, एवरेज इक्वल टू फॉर्मूला होगा sum of numbers, sum of, sum of numbers divide by total number of addends. तो ये हमने फॉर्मूला लिख चुका है। हमारे पास सम क्या आ गया देखिए ट्वेंटी एट बाई टेन। अब इसको हम डिवाइड करेंगे किससे, फाइव से, फाइव से हम डिवाइड करेंगे तो आइए हमको क्या मिलेगा, ट्वेंटी एट बाई टेन है। अब ये डिवाइड है, हम इसको क्या करेंगे मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे और इसका हम रेसिप्रोकल लेंगे। तो फाइव के नीचे हम वन पुट कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन फाइव। आप ध्यान दीजिए ये हमारे पास आ रहा है। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास क्या जगह देखिए, ये हम क्या करेंगे, नोमेटर को नोमेटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो 28 हो गया, और 10 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो गया, 50। अब ये तो डिवाइड होने वाला नहीं है, तो हम इसको डिवाइड कर लें 2 से, तो यहाँ पे आ जाएगा 14 और यहाँ पे आ जाएगा 25। तो आंसर क्या आ गया, twenty, fourteen by twenty five. Okay, ये अपना आ गया बी नंबर। अब आते हैं हम लोग इसी तरह सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सी को। तो क्वेश्चन नंबर सी हमारे पास क्या है, देखिए ये है डेसिमल में सब दिए हुए। ओके, सबके सब डेसिमल्स में है। हमको क्या करना है, ऐड करना है और जितने हैं उससे हमको डिवाइड कर देने हैं। हमको क्या मिल जाएंगे, हमको मिल जाएगा एवरेज। तो क्वेश्चन नंबर सी में हम लोग क्या किए, देखिए सभी को क्या किए, ऐड किए। ओके, जितने भी थे डेसिमल्स नंबर में सभी को हमने क्या किया, ऐड कर लिया है। और ऐड करने के बाद हम अब करेंगे डिवाइड, किससे, 5 से, क्योंकि 5 नंबर्स को हमने ऐड किया हुआ है। तो ऐड करने के लिए ना हम लोग यहाँ पे कॉलम मेथड में लिखेंगे। तो आइए हम इसको कॉलम मेथड में लिखेंगे। ये देखिए हम लोग लिखे हुए हैं और फिर ऐड करेंगे। फाइव प्लस फोर क्या हो गया, नाइन, नाइन प्लस एट कितना हो गया, सेवनटीन, सेवनटीन एंड फिर नाइन ऐड कर लीजिए आप, कितना हो गया आपके पास, ये हो गया ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में आप नाइन ऐड कीजिए, that is thirty five, thirty five का फाइव पुट कीजिए, यहाँ पे कैरी ओवर कितना हो जाता है, थ्री, तो थ्री प्लस सिक्स ये हो गया nine, nine plus five fourteen plus six twenty, twenty के लिए आप जीरो पुट कर लीजिए। ओके, आपके पास क्या कैरी ओवर हो गया, टू, और ये डेसिमल जो आप देख रहे हैं ये डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा। ओके, तो टू यहाँ पे कैरी ओवर हो गया। अब फिर ऐड कीजिए two plus two four, four plus one five, plus one six, plus two, ये हो गया eight plus one that is nine. तो हमको क्या मिल गया, देखिए ये हमको मिल जाता है नाइन्टी पॉइंट फाइव। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे नाइन्टी पॉइंट फाइव और डिवाइड बाय फाइव। अब फाइव से आप डिवाइड कर लीजिए, है ना, हम लोग डिवाइड करने जानते हैं। डिवाइड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे ना, ऐसे जो, अ, डिवाइड करते हैं हम लोग लिखेंगे यहाँ पे नाइन्टी पॉइंट फाइव। ओके, चलिए अब डिवाइड कितना करना है हम लोग को, फाइव से। तो फाइव का टेबल कितना टाइम्स पढ़ेंगे, वन टाइम पढ़ लीजिए आप। तो आपको क्या मिल जाता है यहाँ पे फाइव, क्या बच गया फोर, ये जीरो को नीचे ले आइए तो आपको क्या मिल जाएगा फोर्टी। फाइव का टेबल एट टाइम्स पढ़िए, आपको क्या मिलेगा फोर्टी। ओके, यहाँ पे कैंसिल आउट, ये फाइव आपको यहाँ पे नीचे मिल जाता है। और फिर आप पॉइंट को यहाँ ले लीजिए, फाइव वन जा फाइव, ये आपका कंप्लीट हो गया। ओके, यहाँ पे जीरो आ जाता है। तो हमको क्या मिल गया बता दीजिए, हम लोग को मिल गया एटीन पॉइंट वन। ओके, तो ये हो गया अपना एवरेज। तो बड़े आसानी से हम लोग एवरेज निकाल सकते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, देखिए कहता है find the average of first ten counting numbers. Okay, तो काउंटिंग नंबर्स क्या है हम जानते हैं, तो हम लिखेंगे यहाँ पे first ten counting numbers, first ten counting, counting, uh, numbers. Okay, क्या क्या है बता दीजिए हमारे पास। तो first ten counting numbers are, ये हम लिखेंगे यहाँ पे। तो काउंटिंग नंबर अपना वन से स्टार्ट होता है, तो वन से हम लोग लिखेंगे टेन तक। ओके, ये हमने लिख लिया है फर्स्ट, uh, टेन काउंटिंग नंबर्स। अब क्या करना है, हमको एवरेज निकालना है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, देयरफॉर यहाँ पे एवरेज। ओके, अब एवरेज लिख के डैश, एवरेज लिख के इक्वल टू साइन दिए। अब ऐड करेंगे सभी को, one plus two plus three plus four, तो टोटल कितने नंबर हमारे पास टेन है, तो टेन से हम क्या करेंगे, डिवाइड कर लेंगे। ओके, तो ऐड कर लीजिए आप, आप ऐड करेंगे आपको क्या मिलेगा, आप सिंपली ऐसे ओरली ऐड कर लीजिए। तो आप देखिए one plus two three, three plus three क्या हो गया six, six plus four ten, ten plus five fifteen, twenty one हो गया, twenty one, twenty eight, twenty eight and यहाँ पे एट एट के thirty six, thirty six and five nine आपके पास ऐड कितना हुआ, forty five plus ten fifty five हो रहा है। ओके, हम लोग लिखेंगे यहाँ पे क्या, fifty five divide by ten. Okay, आप फिफ्टी फाइव को टेन से आप डिवाइड कीजिए, तो टेन से डिवाइड करना है तो यहाँ पे हम लोग का एक डेसिमल आ जाएगा, हम लिखेंगे फाइव पॉइंट फाइव। ओके, ये अपना आंसर हो जाएगा। क्योंकि आप जानते हैं डिवीजन टेन से, वो हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं यूनिट में, है ना, डिवीजन एंड Multiplication, उसमें हम लोग देखे हैं, आप वहाँ पे वीडियो देखिए, है ना। टेन से डिवाइड करना हो तो हम लोग एक पॉइंट रखते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करना हो तो टू पॉइंट, दो डिजिट के बाद पॉइंट्स रखेंगे। यहाँ पे टेन था इसलिए हम लोग एक डिजिट के बाद पॉइंट रखे हुए। ओके, तो ये अपना क्या आ गया, एवरेज निकल के आ गया फर्स्ट टेन काउंटिंग नंबर्स का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन हमारे पास फोर है, find the average of the first five multiples of five. Okay, five के फाइव मल्टीपल्स लिखने हैं फर्स्ट और उसका एवरेज निकालना है। तो हम पहले लिखेंगे first, uh, five multiples of five are, it means five का हमको टेबल लिखना है। तो फाइव हो गया, टेन हो गया, फिफ्टीन हो गया, ट्वेंटी हो गया, ओके, और ये twenty five, one two three four five, ये फाइव के फर्स्ट फाइव मल्टीपल्स है। ओके, हमको इसका क्या निकालना है, एवरेज। तो हम क्या लिखेंगे, therefore average, average equal to, सभी को ऐड कर लेंगे जैसे हम लोग ऐड सॉल्व कर रहे हैं, और कितने नंबर हैं उतना से डिवाइड कर लेंगे। तो one two three four five, तो फाइव है तो फाइव से हम डिवाइड कर लेंगे। ओके, ऐड करना है तो ऐड करने के लिए हम लोग कॉलम मेथड का यूज कर लें। ओके, तो यहाँ पे देखिए पहले फाइव लिखेंगे, फिर टेन लिखेंगे, फिर फिफ्टीन लिखेंगे और फिर ट्वेंटी और फिर ट्वेंटी फाइव। चलिए हम ऐड कर लेते हैं, तो क्या मिलेगा, फाइव फाइव फाइव, ये हो गया fifteen, carry over one, one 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 three, three two five two seven, seven हो गया ये, यानी कि सेवेंटी फाइव हो जाता है। ओके, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे सेवेंटी फाइव और डिवाइड बाय फाइव। चलिए सेवेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड कीजिए, क्या आपको मिल जाएगा, हम लोगों को मिल जाता है ये फिफ्टीन। ओके, तो फिफ्टीन क्या आ गया अपना एवरेज आ गया किसका, फर्स्ट फाइव मल्टीपल्स ऑफ फाइव का। ओके, तो, तो आज के वीडियो में बस क्वेश्चन नंबर फोर तक ही। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.